हालो एवरीवर्ण, वेल्कम बैक टू प्रेंसे एदुकेशन चैनल, फ्रेंड्स आज हम लोग आपर सॉल्ड करेंगे क्लास 10 आरे सिक्रवाल की बुक से निया एडिशन से जैसे के आप जानते हैं आगिया है सो आपका यहाँ पर एक्सराइस टू बी मिन्स चाप्तर टू का एक्सराइस टू बी का कुशन नमर ट्री एन फोर एक्सराइस टू यह हम लोग अल्रडी सॉल्ड कर चुके हैं आपने अगर नहीं देखा है तो गाइस चैनल पर प्लेलिस्ट में पॉलिवाल्मियल्स क्लास 10 प्लेलिस्ट है जिसमें सारे सॉलिशन आपके नियर एडिशन के अविलेबल हैं यह फिर इस वीडियो के एंड में भी आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी वहाँ पर भी आपको सारे सॉलिशन अविलेबल हैं अगर आप चाहते हैं कि आपको डेली नियर नोटिफिकेशन मिलते रहें तो अगर आप चैनल पर नहीं हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजी एंड बेल आइकन पर आल प्रेस कर लेजिए जिससे आपको डेली नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे ओकी गाइस सो आईए इस को सॉल्व कर लेते हैं अपने फ्रेंट्स को विजाला सेरे शेयर कीजिए इससे उनके लिए भी हल्फुल हो सो question number 3 आपको दिया हुआ है find a cubic polynomial whose zeros are 2, minus 3 and 4 means आपको क्या बताना है cubic polynomial बनानी हैं जैसे कि आपने exercise 2a में एक quadratic polynomial बनाया था सेम इस वाल equation exercise में आपसे cubic polynomial के बात की है तो आपको cubic polynomial बनाना है zeros of the polynomial कितना दिया है आपको 2, minus 3 and 4 जैसे कि हम जानते हैं क्या माल लेते हैं alpha, beta, gamma माल लेते हैं zeros of the polynomial को let alpha equals to 2, beta equals to minus 3 and gamma equals to 4 ठीक है सो आपको cubic polynomial के equation मालू है जो कि हमने starting में ही basic concept में read out कर ली थी क्या होती है x cube minus alpha plus beta plus gamma into x square plus alpha beta beta gamma plus gamma alpha into x ठीक है and minus alpha beta gamma यह होती है आपके zeros of the polynomial की equation राइट किसी भी polynomial P के लिए P x के लिए मालनी जहीं यह आपके equation होती है x value के लिए तो आपको क्या find out करनी है यह equation find out करनी है proper सो हम यहां क्या करेंगे alpha beta gamma की value put कर देते हैं अगर यहां से तो आप इस equation को find out कर सकते हैं सो firstly हम तीनों जो आपके zeros of the polynomial उनका sum 2,2 का product का sum and 3 का product यह calculate कर लें अगर हम और यहां पर value पुट कर देतो हमारे equation आ जाएगी yes आ जाएगी स्वाइए देख लेते हैं alpha plus beta plus gamma किसके equal है 2 plus minus 3 plus 4 it means 2 minus 3 plus minus minus 3 plus 4 so guys 6 minus 3 equals to 3 it means alpha plus beta plus gamma की value की आ गई आपकी 3 hence alpha plus beta plus gamma equals to 3 that means जो आपके तीनों 0s of the polynomial है उनका sum किसके equal है 3 के equal है now इनका 2,2 का product का sum अगर हम देखते हैं alpha, beta, beta, gamma plus gamma alpha so value put कर दीजे 2 into minus 3 plus minus 3 into 4 ठीके and now plus 4 into 2 ठीके so हमने alpha, beta, beta, gamma, gamma, alpha की value put कर दीए now solve कर लेते हैं minus 6 4,3 is a 12 minus 12 4,2 is a 8 plus 8 ठीके so now 12 और 6 कितना हो जाएगा minus 18 plus 8 it means आगई minus 10 value so alpha, beta plus beta, gamma plus gamma, alpha equals to minus 10 so यहां से हमारी जो 0s of the polynomial का दो-दो product का sum किसके equal है minus 10 के equal है now हम क्या find out कर लेते हैं तीनों 0s of the polynomial का product देख लेते हैं alpha, beta, gamma guys इतना समझ आगे है ना आपको सबसे पहले हम तीनों का sum ले रहे हैं फिर दोरों का product का sum ले रहे हैं now तीनों का product ले रहे है so आगे देख लेते हैं 2 into minus 3 into 4 2,3 is a 6, 6, 2 is a 12, 3 is a 18 and 6, 4 is a 24 that means minus 24 so alpha, beta, gamma किसके equal है minus 24 के that means तीनों 0s of the polynomial का sum किसके equal है minus 24 so यहां से आपके तीनों term की value आगई यह भी आगई आपकी and यह भी आगई आपकी and यह भी आगई आपकी तीनों value आगई है अब हम क्या करते हैं इस equation में put कर देते हैं so Px equals to x cube minus alpha plus beta plus gamma की value 3 that means यहां पर हम value put कर देते हैं 3 into x square plus यहां पर alpha, beta, beta, gamma, gamma, alpha की value कितनी आई है minus 10 into x and minus alpha, beta, gamma की value कितनी आई है minus 24 minus 24 now bracket open करते हैं जब हम लोग तो क्या आएगा? x cube minus 3x square plus minus minus 10x and minus minus plus 24 that means Px equals to आगे है x cube minus 3x square minus 10x plus 24 hence you can write it as hence the cubic polynomial the cubic polynomial is Px equals to x cube minus 3x square minus 10x plus 24 so guys this is your answer finally यह आपका answer आजाता है so इस तरीके से आप कोई भी cubic polynomial find out कर सकते हैं अगर आपका zeros of the polynomial दिये हैं so clear है नहीं आपको? समझ आगे? तो वीडियो लाइक कर दीजे and comment कर दीजे yes मैं मुझे समझ आगिया है right guys so अपने friends who ज़्यादे स्यादे शेयर कीजे जिससे उनके लिए भी यह solutions helpful हो now question number 4 solve कर लेते है now friends question number 4 आपको दिया हुआ है find a cubic polynomial whose zeros are 1 upon 2 1 and minus 3 so आपको क्या find out करना है? cubic polynomial find out करनी है zeros दिये हैं means zeros of the polynomial आपको दिये है जैसे कि आप जानते है quadratic polynomial होगा तो 2 आपके zeros of the polynomial होगे and cubic polynomial दिया है तो 3 होगे right so again हम लोग यहाँ पर कर लेते है let alpha equals to 1 upon 2 beta equals to 1 and gamma equals to minus 3 जैसे कि हम alpha, beta, gamma 3 zeros of the polynomial assume करते है so उनकी value हमने assume कर ले alpha की value दिस beta की value दिस and gamma की value दिस now cubic polynomial find out करना है so first of all you know cubic polynomial क्या होती है x के term में x cube minus जो भी zeros of the polynomial होता है उनका sum plus zeros of the polynomial का sum with product 2 at a time means जो आपका 2 at a time means दो-दो लेंगे एक ताइम में इनके product का sum यह होता है इसका meaning right into x minus product of zeros of the polynomial ठीक है so यह आपका basically formula होता है यहाँ पर x square होता है x cube x square x and यहाँ पर कुछ नहीं होता है x की पावर 0 होती है इसके value 1 होती है so this is the equation of cubic polynomial now you have to find out the sum of the zeros of the polynomial some with product sum with product 2 at a time इसलिए इसको इस तरीक से बोलते है and product of the zeros of the polynomial इन तीरों की value find out करनी है so आपको alpha, beta, gamma की value तो दी है find out कर सकते है न कर लीजे alpha plus beta plus gamma that means 1 upon 2 plus 1 plus minus 3 it means 1 upon 2 plus 1 minus 3 now क्या जाएगा आपका 1 upon 2 minus 2 so LCM ले लेंगे जिसके पावर में कुछ नहीं होता 1 होता है that means 2 LCM ले तो 1 minus 2 to the 4 so we can say minus 3 upon 2 hence alpha plus beta plus gamma किसके एकोल आगया minus 3 upon 2 के एकोल आगया right now alpha, beta beta, gamma, gamma, alpha calculate कर लेते है 1 upon 2 into 1 plus beta gamma की value रखते है 1 into minus 3 plus gamma alpha की value रखते है minus 3 into 1 upon 2 so firstly product solve करेंगी 1 upon 2 ठीके plus minus minus 3 plus minus minus 3 upon 2 so जिसके upon में कुछ नहीं होता 1 होता है 2 LCM ले लेंगे तो 1 and यहाँ पर क्या जाएगा 1, 2 is a 2 that means 2 से multiply होगी 2, 3 is a 6 2, 1 is a 2, 1 that means minus 3 now solve करेंगे क्या जाएगा 6 or 3, 9 and 9 में से 1 minus करेंगे तो minus 8 upon 2 we can say minus 4 ठीके so alpha, beta plus beta, gamma plus gamma, alpha की value क्या आगया आपकी minus 4 ठीके now तीनों का product calculate कर लेते हैं हम लोग यहाँ पर alpha, beta, gamma so value put कर देते हैं 1 upon 2 into 1 into minus 3 hence minus 3 upon 2 right so अब हमें क्या find out करना है Px find out करना है Px यहाँ पर value put कर देते हैं x cube minus alpha plus beta plus gamma की value minus 3 upon 2 into x square plus alpha, beta, beta, gamma, gamma, alpha की value यहाँ से क्या आई है minus 8 upon 2 यह फिर आप लेख सकते हैं minus 4 so minus 4 into x plus यहाँ से आपकी alpha, beta, gamma की value क्या आई है minus minus 3 upon 2 ठीके so हमने क्या क्या equation value put कर दी now solve कर लेते हैं इसको x cube minus minus plus 3 upon 2 into x square minus plus minus 4x minus minus plus 3 upon 2 so यह क्या आगे अब p x k को लागे that means this is the zeros of the cubic polynomial now हाँ यहाँ पर क्या करेंगे cubic polynomial के लिए 2 आप LCM मे लिजिए सभी में तो यहाँ पर क्या हो जाएगा जिसके पॉन में कुछ नहीं होता है हाँ 1 होता है that means 2x cube plus 3x square minus 4 to the 8x plus 3 so p x equals to 2x cube plus 3x square minus 8x plus 3 upon 2 आगे अब आपको मालूम है p x क्या है 0 of the polynomial है यह 0 के equal होगा that means यह भी आपका 0 के equal होगा 2x cube plus 3x square minus 8x plus 3 upon 2 so जिसके अपॉन में कुछ नहीं होता same यही बात याद रख लिजिए 1 होता है cross multiply कर देंगे so क्या जाएगा p x equals to आपको मालूम है 0 के equal हो जाएगा यहाँ से and 2x cube plus 3x square minus 8x plus 3 hence आपका जो polynomial आगया hence cubic polynomial is 2x cube plus 3x square minus 8x plus 3 so guys this is the cubic polynomial it's a p x के equal माल लेते हैं हम लोग तो यह आपको समझ आगे है ना कि यह 2 कैसे रिमू हुआ कि हमें मालूम है यह 0s of the polynomial है it means यह function किसके equal होगा इन value को put करने पर 0 के equal होगा so यह 0 के equal होगा तो यह भी 0 के equal होगा so यह आपका 2 remove हो जाता है multiply करके so यह आपका cubic polynomial मिला जाता है so guys इस तरीके से question number 4 भी आपको completely solve हो जाता है I hope आपको question number 3 and 4 completely समझ आगया होगा समझ आगया वीडियो लाइक करके comment कर दीजे यह समझ मुझे समझ आगया है and guys अपने friends को जादर से अदर शेर कीजी चैनल पर नए है तो bell icon पर press करके all press कर लीजे and red button पर subscribe पर press कर दीजे okay so मिलते हैं next video में all the best bye bye take care